सभी को नमस्ते। आज मैं जो सबसे बर्निंग टॉपिक कहिए हिंदी में या ज्वलंत मुद्दा कहिए, आजकल बड़ी चर्चा है स्वस्थ रहने के लिए कहते हैं खेलो। तो हमारा ये टॉपिक बार बार इंग्लिश में, हिंदी में बच्चों के एसे राइटिंग, पैराग्राफ राइटिंग के नाम से आता है। छठी से लेकर बड़ी कक्षाओं तक ऐसी बात पूछ जाते हैं वैल्यू ऑफ़ games या द वैल्यू ऑफ़ स्पोर्ट्स, दोनों तरह से आ सकता है। तो games are a very necessary part of life. बच्चों, इसका मतलब ये है कि खेल हमारे जीवन के, ये बड़ों पर भी लागू, पर बच्चों को तो अपनी पढ़ाई के दृष्टिगत याद भी करना है ना, लिखना है परीक्षाओं में। Games are a very necessary part of life. खेल हमारे जीवन का बहुत ही ज़रूरी भाग है। They keep a person healthy, वो मनुष्य को स्वस्थ रखते हैं। They keep a person healthy, healthy माने तो तंदुरुस्त रहना। They remove the monotony of life. ये मोनोटोनी जो बेटा ये है, इसका नाम है नीरसता। वो ज़िंदगी की नीरसता को हटाते हैं। They give entertainment to our weary minds. Weary होता है थके हुए दिमाग, वेरी, वेरी का मीनिंग क्या है? थका हुआ। वो जो है थके हुए दिमाग का एक प्रकार से मनोरंजन प्रदान करते हैं, वावपन दूर करते हैं। They help in keeping the machine of life in good order. ये भाई बहुत तगड़ी बात आई। They help in keeping the machine of life in good order. वो जो है ज़िंदगी की जो मशीन है ना, उसको ठीक चलाने में भी मदद करते हैं, यानी कि अच्छे कर्म के रूप में। एक बात आप देखते हो, सुबह जो खेल करा पाते हो, शाम को खेलते हो, तो आप में चिड़चिड़ापन दूर हो जाता है, नो इरिटेशन इन यू है। उसी पर बता रहा हूँ। आगे मैं आपको आज चार पांच लाइन और बता देता हूँ, बाकी फिर कल बता दूंगा। The value of games and sports has now come to be recognised. एक ये बात भाई मैन है कि पहले क्या अपने आप ही खेल हो जाता था, लोग पैदल चलते थे, पशु चराना, खेत में जाना, इस तरह मतलब दूसरी तरह की क्रियाएं थी। आजकल क्या है, अब इसका महत्व भी बढ़ा है, लोगों ने अब इसका महत्व को पहचाना है। कम टू बी रिकॉग्नाइज्ड, अब इनकी पहचान इस मामले में इनको मान्यता मिली है। They have become a part and parcel of education. वो शिक्षा का एक भाग, अभिन्न अंग बन गए। पार्ट एंड पार्सल ये जोड़ के बोल रहे हैं दोनों नाम, और इनका मतलब क्या है, अभिन्न भाग शिक्षा का बन गए हैं। मैं आपको एक थोड़ी बात बताना चाहूँगा बीच में। ये एक ऐसी डिग्री चलानी चाहती दिल्ली सरकार में। एक दिन वहाँ के मुख्यमंत्री की बात सुन रहा था, वो बता रहे थे कि स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बन रही है उधर हरियाणा के बहादुरगढ़ साइड में दिल्ली दिल्ली सरकार बना रही है, दिल्ली क्षेत्र में, जिसमें सिर्फ और सिर्फ यानी जिसको बच्चा कुश्ती खेलता है तो उसको बीए की डिग्री मिलेगी, बीए कुश्ती, BA kabaddi, BA hockey, BA tennis, BA football, ऐसे मतलब उसके खेल, उसी खेल में उसको डिग्री मिल जाएगी। तो अब नई नई बातें आएंगी, ज़माने के साथ सब कुछ बदलेगा, तो स्पोर्ट्स में डिग्रियाँ मिलेंगी, एजुकेशन मिलेगा, जॉब भी मिलेगा। They have become a part and parcel of education, वो शिक्षा का अभिन्न भाग बन चुके हैं। Students are encouraged to take part in games, बच्चों को प्रोत्साहित किया जा रहा है गेमों में भाग लेने के लिए। हाँ, आजकल ये भी हरियाणा सरकार ने भी एक मिशन चला रखा, बच्चों को शायद पता होना चाहिए, छोटी क्लास से लेके ऊपर यूजी पीजी यानी कॉलेज की क्लासों तक एक ग्रेडिंग सिस्टम होता है कि, और आजकल सरकार ये प्रयास कर रही है कि हर बच्चा कौन को गेम में भाग जरूर ले। वो पहली वाली बात नहीं है भाई कक्षा में एक बच्चा भाग ले नेशनल की तैयारी के लिए कर रहा है और बाकी ऐसे बैठे सत्तर बच्चे, ऐसा नहीं है। आजकल एक सिस्टम बना दिया, हर बच्चा, अगर सौ बच्चे तो सब बच्चे जो है ना अपना गेम का नाम चुने कि मैं खो खो खेलूँगा, मैं कबड्डी खेलूँगा, मैं लॉन्ग जंपर हूँ, मैं रेसर हूँ, हैं, इस तरह की सभी एक्टिविटी में सब बच्चों को जोड़ने का सरकार प्रयास कर रही है। They are given all kinds of help and guidance, उनको सब तरह की मदद और गाइडेंस गाइडेंस भी दी जा रही है। Good players are held in great respect, ये खास बात है। Good players are held in great respect, यानी जो अच्छे खिलाड़ी हैं अच्छे दर्जे के, उनको बहुत इज्जत मिलती है, वास्तव मिलती है। हम जानते भी जितने भी जो खिलाड़ी किसी भी क्षेत्र के हों, गोल्ड मेडलिस्ट हैं, एशियन मेडलिस्ट हैं, ओलंपिक मेडलिस्ट हैं, कॉमनवेल्थ मेडलिस्ट हैं, यानी ये जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर की स्पर्धाओं में जो भाग लेकर आते हैं, उनको हमारे हरियाणा सरकार तो बहुत बड़े ओहदे से सम्मानित कर रही है। मैं यहाँ तक बताऊँ कि कईयों को तो डिप्टी डायरेक्टर तक, जो बहुत ऊंचा पद हो जाता है, एस डी यानी एच एस एग्जीक्यूटिव टाइप, तो इस टाइप भाई बहुत अच्छी वैल्यू है खेल की, सरकार प्रोत्साहित कर रही है। तो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा खेलने के लिए हर आदमी अपना, हर बच्चा अपने गेम चुन ले और दूसरे साथ वाले बच्चों को भी अलग रोज़ रोज़ न बदले, एक अच्छा गेम चुनकर उसमें आगे बढ़े। They are considered the pride of their institutions, उनको अपनी संस्था का गौरव माना जाता है। They are considered the pride of their institutions, तो संस्थाएं जो खिलाड़ी हैं उनको अपनी संस्था का गौरव मानती हैं, यानी ये मानती कि वो बच्चे इज्जत बढ़ा रहे हैं संस्था की। धन्यवाद।